हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel next exam study IQ पर। आज है 24 july 2020 और हम आज के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे, जो कि आपकी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय प्रसारण दिवस कब मनाया गया है? तो है 23 जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया गया है। अब यह दिवस मनाया क्यों जाता है? तो इस दिन इतिहास में 23 जुलाई 1927 को Bombay station of the Indian Broadcasting Company द्वारा भारत में पहली बार रेडियो प्रसारण किया गया था। इसलिए हर वर्ष 23 जुलाई को यह राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मणिपुर जलापूर्ति परियोजना का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया है? तो अपने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मणिपुर जलापूर्ति परियोजना का शिलान्यास किया गया है और यह परियोजना जल जीवन मिशन के तहत शुरू की गई है। और इस परियोजना का उद्देश्य है मणिपुर के हर घर तक नल कनेक्शन द्वारा मीठा व स्वच्छ जल पहुंचाना। बात हुई मणिपुर की, तो मणिपुर की राजधानी है इम्फाल। मणिपुर के मुख्यमंत्री हैं एन बीरेन सिंह और मणिपुर के राज्यपाल हैं नजमा हेपतुल्ला और मणिपुर के हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश हैं रामालिंगम सुधाकर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डीबीएस द्वारा वित्त वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत तक गिरने का अनुमान लगाया है? तो डीबीएस ने भारत की जीडीपी 6% तक गिरने का अनुमान लगाया है। बात हुई डीबीएस की, तो डीबीएस की फुल फॉर्म है development bank of Singapore, Hindi में सिंगापुर विकास बैंक। और डीबीएस की स्थापना 16 जुलाई 1968 को की गई थी और इसका मुख्यालय सिंगापुर में स्थित है। और डीबीएस के सीईओ हैं पीयूष गुप्ता और चेयरमैन हैं पीटर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने तियानवेन फर्स्ट नामक एक मार्स उपग्रह लॉन्च किया है? तो चीन देश द्वारा तियानवेन फर्स्ट नामक एक मार्स ग्रह उपग्रह लॉन्च किया गया है और यह उपग्रह चीन का पहला रोवर मार्स उपग्रह भी है। बात हुई चीन की, चीन की राजधानी है बीजिंग। चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग और चीन की करेंसी है रेनमिनबी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत ने नेबरहुड प्रोसेसिंग प्लांट स्थापित करने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है? तो अपने देश भारत ने मालदीव देश के साथ नेबरहुड प्रोसेसिंग प्लांट स्थापित करने के लिए समझौता किया है और इस समझौते के तहत मालदीव के दो द्वीप मराधु व हुलहुदो पर मत्स्य उत्पादन को बढ़ाया जाएगा। बात हुई मालदीव की, मालदीव एशिया महाद्वीप में स्थित है और मालदीव की राजधानी है माले और मालदीव के राष्ट्रपति हैं इब्राहिम मोहम्मद सोलिह और मालदीव की करेंसी है मालदीवियन रुपया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक द्वारा इंस्टा क्लिक सेविंग अकाउंट नामक सुविधा शुरू की गई है? तो है बी ओ बी यानी कि बैंक ऑफ बड़ौदा द्वारा इंस्टा क्लिक सेविंग अकाउंट नामक सुविधा शुरू की गई है। और इस सुविधा के जरिए आप 100% पेपरलेस अकाउंट ओपन कर सकते हैं और इस अकाउंट में कोई मिनिमम बैलेंस वाली नियम व शर्तें भी लागू नहीं होती हैं। और यह अकाउंट आप अपने मोबाइल के द्वारा ही बैंक ऑफ बड़ौदा के ऐप को डाउनलोड करके ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में विक्टर चिजिकोव का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो वो एक चित्रकार थे। ये थे विक्टर चिजिकोव और इन्हीं का हाल ही में निधन हुआ है और ये एक रूसी चित्रकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के सुरक्षा मंच के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो है अरुण कुमार को इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के सुरक्षा मंच के उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया है। यह है अरुण कुमार और ये हमारे देश के प्रेजेंट टाइम के आरपीएफ यानी कि रेलवे सुरक्षा बल के महानिदेशक भी हैं। बात हुई इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे की, तो इसकी स्थापना 17 अक्टूबर 1922 को की गई थी और इसका मुख्यालय पेरिस में स्थित है। और इंटरनेशनल यूनियन ऑफ रेलवे के अध्यक्ष और सीईओ हैं आली ईसान ओइगुन और इसके चेयरमैन हैं Gian Luigi Vittorio Castelli. Next question है, हाल ही में किस शहर में प्लाज्मा ब्लड बैंक शुरू किया गया है? तो यह चेन्नई शहर में प्लाज्मा ब्लड बैंक शुरू किया गया है और इस बैंक में एक साथ ही सात प्लाज्मा डोनर एक साथ प्लाज्मा डोनेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश को डब्ल्यू डब्ल्यू टी ओ द्वारा पर्यवेक्षक का दर्जा दिया गया है? तो है तुर्कमेनिस्तान देश को डब्ल्यू टी ओ द्वारा पर्यवेक्षक का दर्जा दिया गया है और यह दर्जा प्राप्त करने वाला 25वां देश बना है। बात हुई डब्ल्यू टी ओ की, तो इसकी फुल फॉर्म है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन और हिंदी में विश्व व्यापार संगठन। और डब्ल्यू टी ओ की स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे को की गई थी और इसका मुख्यालय जिनेवा जो कि स्विट्जरलैंड में है वहां पर स्थित है। और डब्ल्यू टी ओ के अध्यक्ष हैं रोबर्टो एजेवेडो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने तिरपनवें बिल अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महोत्सव का चेस 2020 कार्यक्रम जीता है? तो है हरि कृष्णा द्वारा बिल अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महोत्सव का चेस 2020 कार्यक्रम जीता गया है। यह है हरि कृष्णा और ये हमारे देश के शतरंज ग्रैंड मास्टर भी हैं। इन्हीं के द्वारा यह अंतर्राष्ट्रीय शतरंज महोत्सव का चेस 2020 कार्यक्रम जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एम एस इकबाल को किस देश का नौसेना प्रमुख बनाया गया है? तो एम एस इकबाल को बांग्लादेश का नौसेना प्रमुख बनाया गया है। बात हुई बांग्लादेश की, तो बांग्लादेश की राजधानी है ढाका। बांग्लादेश के प्रधानमंत्री हैं शेख हसीना और बांग्लादेश के राष्ट्रपति हैं अब्दुल हामिद और बांग्लादेश की करेंसी है टका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे लीजेंड ऑफ एनिमेशन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो है अर्नब चौधरी को लीजेंड ऑफ एनिमेशन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। यह है अर्नब चौधरी और इन्हें ही मरणोपरांत लीजेंड ऑफ एनिमेशन पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा और इन्हें भारत के एनिमेशन और मनोरंजन उद्योग में उनके अमूल्य योगदान के लिए यह सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पीएमओ में संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है? तो है पी अमुधा को पीएमओ में संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है। ये है पी अमुदा और इन्हें ही पीएमओ में संयुक्त सचिव नियुक्त किया गया है। अब लास्ट वीडियो का क्वेश्चन का आंसर, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना शुरू की गई है? तो इसका सही आंसर है नई दिल्ली। नई दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल द्वारा यह योजना घर घर राशन योजना ही शुरू की गई है। अब ये क्वेश्चन आपके लिए, किस राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा ई सचिवालय नामक पोर्टल लॉन्च किया गया है? ये है चार ऑप्शन और इसका सही आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो ये थे आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। अगर आपको इन क्वेश्चंस में या अन्य किसी भी क्वेश्चन में किसी भी तरह का डाउट हो तो आप हमारे इंस्टाग्राम पेज पर हमें मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, तो आप वहां से क्लिक करके हमें फॉलो कर सकते हैं। और यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल आइकन को भी ज़रूर से ज़रूर दबा दीजिए ताकि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल सके। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त होती है। जय हिंद।